INDORE शहर में बदमाशों और चोरों पर नकेल कसने के लिए पुलिस ने अनूठा अभियान शुरू किया है, जिसके तहत पुलिस द्वारा वाहन चोरों के फोटो के होर्डिंग लगाए हैं, ताकि लोग उन्हें पहचान कर पुलिस को सूचना दे सके। अभियान की शुरुआत विजयनगर थाना क्षेत्र से की गई है, जहां 12 वाहन चोरों के पोस्टर लगाए गए हैं।
हाल ही में पुलिस विभाग ने अपराधियों को पकड़ने के लिए अनोखा तरीका अपनाया है, जिसमें थाने के बाहर लिस्टेड बदमाश और चिन्हित अपराधियों के फोटो लगे होर्डिंग लगाए जाएंगे। इसकी शुरुआत सबसे पहले विजयनगर थाने ने की है। विजयनगर पुलिस ने बताया कि नगर चौराहे पर 12 वाहन चोरों के बड़े पोस्टर होर्डिंग्स लगाए हैं। ये लोग शातिर वाहन चोर अपराधी हैं, महज दो से तीन मिनट में बाइक चोरी कर लेते हैं। इन आरोपियों ने विजयनगर थाना क्षेत्र में तेईस दिन में छप्पन से अधिक बाइक चोरी की थी। सीसीटीवी फुटेज से आरोपियों की पुलिस ने पहचान की और इनके बड़े पोस्टर चौराहे पर टांग दिए। पुलिस ने पोस्टर में लिखा है कि इन आरोपियों की जानकारी देने वालों को पुलिस की तरफ से उचित इनाम दिया जाएगा और उनकी पहचान भी गोपनीय रखी जाएगी। पोस्टर में विजयनगर थाने और थाना प्रभारी का नंबर दिया गया है, जिससे आम जनता आसानी से पुलिस को इन आरोपियों की जानकारी दे सके। वहीं पुलिस कमिश्नर हरिनारायण चारी मिश्र का कहना है कि आने वाले दिनों में शहर के लिस्टेड बदमाशों, गुंडों, जिन पर हत्या, लूट, अड़ीबाजी, ब्लैकमेलिंग, दुष्कर्म, चाकूबाजी, ड्रग्स तस्करी, अवैध वसूली से जुड़े कई गंभीर मामले दर्ज हैं, इन आरोपियों के फोटो चौराहे पर लगाए जाएंगे।
मुख्यतः वाहन चोरों और प्रॉपर्टी ऑफेंस के खिलाफ पुलिस ने लगातार कई अभियान चलाए हैं। प्रॉपर्टी ऑफेंस और बाकी भी जो अपराध हैं उनके खिलाफ भी पुलिस ने लगातार मुहिम शहर के अलग अलग हिस्सों में चलाई है। ऐसे ही एक मामले में वाहन चोरों को लेकर के और कुछ इस तरह के अपराधियों को लेकर के पुलिस ने उनकी जानकारी प्रकाशित की है। हम जानते हैं कि कई बार हमें पता नहीं होता, एक जागरूक नागरिक होने के बाद भी हम इस चीज़ से अनभिज्ञ रहते हैं कि हमारे पड़ोस में कौन सा अपराधी है या कौन सा व्यक्ति है, जिससे हम पर्याप्त सावधान नहीं रह पाते। ऐसे अपराधियों के सही चेहरों को बेनकाब करना, उनके बारे में जानकारी लाना, ये भी पुलिस के इस उद्देश्य की पहल है, प्राथमिकता है। और इसमें हम इनकी इसके माध्यम से उन अपराधी जो कि भगोड़े हैं, जिन पर अपराध है और लेकिन वो इनामी है, लेकिन अभी पुलिस के मामले वांटेड है पुलिस की फाइलों में, ऐसे लोगों को पुलिस सामने ला रही है। उससे दो उद्देश्य होंगे, एक तो उनको पकड़ने में मदद मिलेगी और दूसरे हम उससे अवगत हो सकते हैं कि हमारे बगल में कौन अपराधी है जो कि पड़ोस में है या आसपास में है, हमारी नज़र में है, और हम एक सूचना दे करके उसे एक वैधानिक दायरे में ला सकते हैं।
सर क्या सब पूरे शहर में ऐसे होर्डिंग लगाए जाएंगे सर?
इसमें अलग अलग थाना क्षेत्रों में इस तरह के अपराधियों की लिस्ट बनाई जा रही है।
गौरतलब है कि कई बार अपराधी अपने क्षेत्र में घटना को अंजाम न देने की बजाय दूसरे स्थान पर घटना को अंजाम देते हैं, इसलिए पुलिस ने जिस क्षेत्र में घटना हुई है वहां इनके पोस्टर लगाए हैं। आम जनता को उनके बारे में जानकारी मिल सके कि कहीं आपके अड़ोस पड़ोस में रहने वाला व्यक्ति अपराधी तो नहीं है। INDORE से हार्दिक प्रजापत की रिपोर्ट।